हाय देयर, आज हम बात करेंगे Statins के बारे में। Statins क्या होते हैं और ये कैसे काम करते हैं। Statins वो मेडिसिन होती हैं जो हमारे बॉडी के Cholesterol लेवल को कम करती हैं, जैसे कि atorvastatin, rosuvastatin और सिमवास्टेटिन। इनको पहचानने का तरीका यही है कि इनके नाम के पीछे स्टैटिन लगा होता है। अब बात करते हैं Cholesterol क्या होता है। Cholesterol एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है जो एक टाइप का लिपिड ही होता है। यह हमारे लीवर से प्रोड्यूस होता है और Lipoproteins इसे हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करते हैं। अब बात करते हैं Lipoproteins क्या होते हैं। Lipoproteins Cholesterol के ट्रांसपोर्टर होते हैं और ये पांच टाइप के होते हैं। पहला काइलोमाइक्रोन, दूसरा वेरी लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन जिसे वी एल डी एल कहते हैं, तीसरा लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन जिसे एल डी एल और बैड Cholesterol कहते हैं, चौथा इंटरमीडिएट डेंसिटी लाइपोप्रोटीन जिसे आई डी एल कहते हैं और पांचवा हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन जिसको एच डी एल और गुड Cholesterol कहा जाता है। अब बात करते हैं इसके Mechanism of action की। तो इसके लिए Cholesterol सिंथेसिस के बारे में पता होना चाहिए। तो HMG coenzyme A convert होता है मेवलोनिक एसिड में, HMG coenzyme A reductase की हेल्प से, और फर्दर मेवलोनिक एसिड जो कन्वर्ट होता है आइसोपेंटाइल पायरोफॉस्फेट में, जो आगे स्क्वेलिन में कन्वर्ट हो जाता है जिससे लैनोस्टेरॉल बनता है और जो Cholesterol में कन्वर्ट होता है। Statins HMG coenzyme A reductase को इनहिबिट कर देते हैं जिससे Cholesterol फॉर्मेशन रुक जाती है। इसलिए Statins को HMG coenzyme A reductase inhibitor भी बोला जाता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें और मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you guys.